नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का एक बार फिर से the I R show में। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Gilgit-Baltistan रीजन के ऊपर, क्योंकि जो एक खबर है वो Gilgit-Baltistan रीजन से ही रिलेटेड है। और दरअसल खबर ये है दोस्तों कि पाकिस्तान जो है वो जल्द ही एक ऐसा लॉ ड्राफ्ट करने जा रहा है जिसके बाद जो है वो जो Gilgit-Baltistan का जो रीजन है वो उसको अपना जो है पांचवा प्रोविंस जो है वो डिक्लेयर कर देगा। तो दोस्तों चलिए अपनी चर्चा को शुरू करते हैं और देखते हैं इसके क्या रीज़न है जिसकी वजह से Gilgit-Baltistan को जो है वो पाकिस्तान अपना पांचवा प्रोविंस बनाने जा रहा है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, Pakistan finalises bill to grant new status to Gilgit Baltistan. ये द हिंदू की रिपोर्ट है और इसमें बताया जा रहा है कि जो है जो पाकिस्तान जो है वो जल्द ही जो है अपना इसको नया स्टेटस दे देगा अपने पांचवें प्रोविंस का, Gilgit-Baltistan रीजन को। इसको हम लोग मैप में भी देखेंगे। फिलहाल ये जान लीजिए कि इस पे जो है भारत ने अपना कड़ा एतराज़ जताया है और उसने कहा है कि एक इलीगली ऑक्यूपाइड टेरिटरी को अपना पांचवा प्रोविंस बताना ये पूरी तरीके से गलत है और ये कहीं तरीके से भी लीगली कहीं से भी सही नहीं है और भारत जो है इसका अपोज करता है। और साथ ही साथ जो भारत के जो यूएन में जो परमानेंट इस समय आपके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं टी एस त्रिमूर्ति, उन्होंने पाकिस्तान को इस पर यह भी कहा है कि पाकिस्तान को सबसे पहले जो है वो जो पीओके को जो उसने ऑक्यूपाई कर रखा है उसको पहले भारत को सौंपना चाहिए, उसके बाद जो है किसी भी तरीके के डेवलपमेंट या किसी भी तरीके के निगोशिएशन की बात करनी चाहिए पाकिस्तान को। तो भारत ने हर बार की तरह अपना इस पर विरोध दर्ज करा दिया है, लेकिन दोस्तों इससे कुछ होता नहीं है। स्थिति तो दरअसल दोस्तों यही है कि अब वहाँ जो उसको करना है पाकिस्तान को वो तो वो कर ही रहा है। तो अब दोस्तों यहाँ पे जैसे आप इसको मैप में देखिए तो थोड़ी सी आपको क्लैरिटी आ जाएगी। जैसे अगर आप ये देखिए यहाँ जो ये वाला आपका जो रीजन जहाँ मैं आपको ये मार्क कर रहा हूँ, ये वाला जो आपका रीजन है यही है आपका पूरा Gilgit-Baltistan का रीजन। और इस पूरे रीजन को जो है आप इसमें Gilgit-Baltistan जो आप देख रहे हैं इसमें ये पूरा रीजन पूरा रीजन ये जो है यही आपका आता है Gilgit-Baltistan का। और ये जो नीचे जहाँ मैं आपको ग्रीन कलर से जो दिखा रहा हूँ ये वाला हिस्सा जो है ये इसको ये आज़ाद कश्मीर कहते हैं, जहाँ पे अभी इलेक्शन हुए थे जिसकी मैंने वीडियो जो है आपको दिखाई थी। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं तो ऊपर आपका जो देख रहे हैं Gilgit-Baltistan वाला रीजन, इसी को जो है ये अपना पांचवा प्रोविंस बनाने जा रहे हैं। अभी पाकिस्तान में चार ही प्रोविंस हैं, पांचवा प्रोविंस इसको बनाने की तैयारी है। और देखिए 2009 से पहले जो है यही जो Gilgit-Baltistan वाला जो रीजन था इसको नॉर्दर्न एरिया कहा जाता था पाकिस्तान में। और देखिए दोस्तों इसके लिए आज तक कोई इन्होंने स्पेशल कोई कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह भी नहीं बनाया था, क्योंकि पाकिस्तान का जो खुद का ही जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो 1974 के बाद आया था। तो अब ये इसके लिए कहाँ से इंतज़ाम करते हैं तो आप समझ ही सकते हैं। और इसके बाद अगर बात की जाए तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं इस वाले मैप में राइट साइड में जो आपको दिख रहा है वो आज़ाद कश्मीर का हिस्सा दिख रहा है और जो लेफ़्ट साइड में आपको जो दिख रहा है पीओके ऑक्यूपाइड कश्मीर जो ग्रीन कलर में ऊपर, वही आपका Gilgit-Baltistan का। तो इससे एक आपको जो है वो मैप की ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी कि हम लोग किस एरिया की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों अब ये जो पीओके है इसको इन्होंने ये Gilgit-Baltistan को इसमें जो इमरान खान है इन्होंने पिछले साल ही इसकी घोषणा कर दी थी कि जल्द ही जो है हम इसको जो है अपना पांचवा प्रोविंस बना लेंगे। उस समय भी भारत ने इस फैसले का जो है विरोध किया था, लेकिन अब तो पाकिस्तान ने बना भी लिया है तो अब इसके लिए कुछ कर तो सकता नहीं है भारत। अब अगर इसके रीज़न की बात कर ली जाए और यहाँ इसके जो इम्पोर्टेंस है स्ट्रेटजिक, उसको आप देख ही सकते हैं कि Gilgit-Baltistan के ही ऊपर ही जो है आपका ये शक्सगाम वैली है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। अगर मैं आपको यहाँ अगर आप ये देखिए, इसको जो है मैं अगर मार्क करता हूँ, ये वाला जो एरिया है जो आप देख रहे हैं जो रेड में, यही आपका शक्सगाम वैली है, जिसको 1963 में जो है वो चाइना को दे दिया था। तो भारत का जो अखंड हिस्सा है ही है, साथ ही साथ आप जानते हैं कि एक स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस भी है इसकी। तो अब इसके बाद जो इसके पॉसिबल रीजंस हो सकते हैं कि इसने ऐसा क्यों किया पाकिस्तान ने, तो उसके पीछे देखिए जो पॉसिबल रीजंस हैं उसमें पहला ये हो सकता है कि जो चाइनीज़ जो प्रेशर है वो बढ़ता जा रहा पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि आप जानते हैं कि जो सीपेक का जो प्रोजेक्ट है वो इसी Gilgit-Baltistan के रीजन से होते हुए जा रहा है। तो कहीं ना कहीं देखिए लेजिटिमेसी नहीं है इस प्रोजेक्ट की, क्योंकि भारत बार बार कहता है कि ये जो प्रोजेक्ट जा रहा है ये कि एक ऑक्यूपाइड एरिया जो ज़बरदस्ती मिलिट्री ऑक्यूपाइड एरिया है वहाँ से जा रहा है और ये भारत का इंटरनल मैटर है और ये भारत की सॉवरेनिटी को हर्ट करता है। तो कहीं ना कहीं अपना पांचवा प्रोविंस बना के उसको जो है कॉन्स्टिट्यूशनली जो है एक जामा पहनाने की कोशिश की जा रही है, जिससे चाइना को भी ये संतुष्टि हो सके कि मतलब हाँ मेरा जो प्रोजेक्ट है वो सही जगह से जा रहा है। क्योंकि चाइना को भी इस चीज़ का डर रहता है कि अगर भारत ने इस चीज़ को बाद में चल के ऑक्यूपाई कर लिया तो चाइना का जो पूरा प्रोजेक्ट है वो धरा का धरा रह जाएगा और चाइना को इस पर लड़ने के लिए कोई एक ऑथेंटिक बेस भी नहीं मिलेगा। तो कहीं ना कहीं चाइना को जो विश्व के जो और देश हैं उनमें एक ऑथेंटिक बेस देने के लिए चीन के प्रेशर में पाकिस्तान ने ऐसा काम किया है। और दूसरी बात तो ये कि जो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि एक ऑथेंटिसिटी ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे चर्चा करने के लिए एक ऑथेंटिसिटी है कि भैया देखिए वो हमारा पांचवा प्रोविंस है, इसको कहते हैं कि ये ले लेंगे। तो अब इससे क्या होगा कि आप कम से कम ये तो कह सकेंगे कि भैया हमारा पांचवा प्रोविंस है। अब तक तो ये कहते ही नहीं थे, नॉर्दर्न एरिया इसको कहते थे, नॉर्थ एरिया। साथ ही साथ दोस्तों बात की जाए कि इसका जो तीसरा रीज़न है पॉसिबल तीसरा रीज़न कि informal acceptance of India's decision of abolishing article 370। जैसे आपको मालूम ही होगा कि अगस्त 2019 में जो है वो आर्टिकल 370 को जो है हटा दिया था इन्होंने। तो जब आर्टिकल 370 को हटाया तो इन्होंने काफ़ी हो हल्ला मचाया था। तो इसके बाद इन्होंने ये कहा था कि हम जो है बिना इसके वापस हुए मानेंगे नहीं, भारत से बातचीत नहीं करेंगे, कोई रिलेशनशिप नहीं रखेंगे। तो इन सब के बावजूद जो है भारत ने अपने डिसीजन को वापस नहीं लिया। तो कहीं ना कहीं देखिए ये इनफॉर्मल एक्सेप्टेंस है।
पाकिस्तान की कि पाकिस्तान भी कहीं ना कहीं इस बात को समझ गया है कि भारत जो है अपने डिसीजन को वापस लेने वाला नहीं है। तो कहीं ना कहीं इस डिसीजन को एक्सेप्ट करने की जो उसकी जो रिप्रेजेंटेशन है या जो, जो उसका इंडिकेशन है वो इस फैसले से समझा जा सकता है। कहीं ना कहीं पाकिस्तान के बात समझ में आ गई कि अब होना जाना कुछ नहीं है आगे, तो उसने ये सोचा कि क्यों ना अब इसको जो है हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने में लीगलाइज कर लें ताकि जो है भारत जो है वो आगे चल के इस पर कब्ज़ा ना करे। और इस चीज़ से क्या होगा कि इनका एक बेस भी बनेगा कि ये इस चीज़ के लिए कहीं लड़ सकेंगे ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे। तो दोस्तों यही था पूरी चर्चा और इसके पॉसिबल रीजंस। अगर आपको लगता है इसका कोई और रीज़न हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में शेयर करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए और दोस्तों कमेंट ज़रूर किया करिए। मैं बार बार आप लोगों से कह रहा हूँ कि कमेंट ज़रूर किया करिए और लाइक ज़रूर किया करिए, शेयर करिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you दोस्तों, thank you for watching the video. जय हिंद, जय भारत।